Welcome to Civil Service IOS, you're both a YouTube channel for all things related to the Indian Administrative Services. पूरी दुनिया और उस दुनिया के बड़े बड़े देश देखते रहें। और आकरकार चांद के साउथ पोल पर सौफ्ट लांडिंग करने वाले दुनिया के पहले देश का किताब हिंदुस्तान के नाम हुआ। भारत के पहले मैंड स्पेश मिशन गगन्यान की। हालकि इस मिशन के पहले भी इस रो कुछ इंपॉर्टन मिशन जिसे आदित तयलवन, मंगलियान 2 और शुक्रियान की लॉंचिंग को अंजाम दे सकता है। लेकिन इन सभी मिशन के बीच गगन्यान मिशन को इस रो के अब रिक्ष की सैर पर जाने वाले हैं। डेफिनेटली स्पेस में पहुचना कोई रेर अचीवमेंट नहीं होगा, क्योंकि जून 2023 से मिले डेटा के हिसाब से अब तक सिर्फ 656 लोगी स्पेस में गए हैं। लेकिन इन डेटा असली पिक्चर नहीं दिखाता, क्योंकि असल में ये सभी लोग सिर्फ तीन देशों दोरा स्पेस में भेजे गए हैं। यानि मैंड स्पेस मिशन को पूरा करने की केपिविलिटी सिर्फ तीन देशों के पास हैं। और वो देश हैं USA, Russia और चाइना। गगणयान मिशन की सफलता भारत को इस लिस्ट में जोडते हुए दु स्पेस में भारती एस्ट्रोनॉट्स को लेकर जाएगा और कैसे वहाँ पर मिशन कम्प्लीट करके वापस उसे एस्ट्रोनॉट्स के साथ लोटना है। साथ यह हम इस मिशन से जुड़े चैलेंजिस को भी डिसकस करेंगे। तो इस वीड़ो की इंपॉर्टन्स से पहला चैलेंज है इस मिशन के लिए व्योमनॉट्स या एस्ट्रोनॉट्स को सेलेक्ट कर उन्हें मिशन के लिए तयार करना। 1984 में राकेश शर्मा स्पेस में जाने वाले पहले भारती बने थे और अपने मिशन से पहले वो इंडियन एर फोर्स में विंग कमांडर के त से बातचीत की गई इसके लिए इसरों ने ग्लाफ कॉस्मोस नाम की एक रशिन कंपनी का रुख किया जो रॉस कॉस्मोस स्टेट कॉर्परेशन का पार्ट है इस कंपनी और इसरों के मैंड स्पेस फ्लाइट सेंटर के बीच 27 चून 2019 को इंडियन कैंडिट्स के ट्रेनिंग के लिए कॉन्ट्राक्ट साइन किया गया उसके बाद 10 फरवरी 2020 को यूरी गागरिन कॉस्मोनाट ट्रेनिंग सेंटर में इंडियन कैंडिट्स की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई अलाकि मार्च में हुए कोईट पैंडिमिक आउटब्रिक की वज़े से कुछ टाइम के जहां उनकी फ्लाइट ट्रेनिंग को शेडिूल किया गया था यहां इंडियन एर फोर्स बेस पर लगबग एक हफ़ते के लिए इन अस्टरनौट्स ने फाइटर प्रेंस में ट्रेनिंग ली जिसके बाद दूसरे ट्रेनिंग एस्पेक्ट्स को पूरा करने के लिए आगे फेसिलिटी में पहुँचे गगन्यार की रिक्वार्मेंट को फुल्फिल करने के लिए सेंटर में तीन तरह की सिमिलेटर्स और दूसरी ट्रेनिंग फेसिलिटीज को इंक्लूट किया गया है पहला सिमिलेटर कमर्शिली प्रोक्ट्रोर किया गया है जो कि एक वर्शियोल simulator है, दूसरा simulator machine के साथ interactions को simulate करता है, वहीं तीसरा simulator crew model simulator होगा जिसमें internal settings, environment control और life support system जैसी चीज़े हैं, लेकिन आने वाले feature में human space programs के लिए और जादा बड़ी और sophisticated training facility को बैंगरूरू से लगबग 200 km दूर चलकेरे में बनाया जाएगा, इस mission में specific crew training के बाद चारो astronauts को एक apex committee द्वारा बनाये गए, थ्री semester curriculum को study करना होगा इस curriculum को बनाने वाली apex committee में space में जाने वाले भारती astronaut राकेश शर्मा और राकेश शर्मा के साथ space mission के लिए training पूरी कर चुके, retired air commander रवीश मलहोतरा शामिल है इस curriculum में human rated launch vehicle orbital module system space medicine, launch complex procedures, microgravity familiarization, human rating and certification, recovery operations survival training जैसी सभी subjects को cover किया जाएगा अपने astronauts को तयार करने की ही तरह है, इस mission से जुड़ा एक और major challenge है, इस mission में काम आने वाले space suit को बनाना आज space suit manufacturing में दुनिया की one of the best company है, रश्या की जवेजदा, 1952 में establish हुई एक company, aircraft और spacecraft crew के लिए portable light support systems को design, develop और produce करती है Moscow के पास located इस company ने रश्या के दोरा use किये जाने वाले ज़्यादातर space suits को बनाया है इसमें 1961 में space में travel करने वाले पहले ही one, Yuri Gagarin दोरा use किये जाने वाला space suit भी जवेजदा कंपनी को Indian astronauts के space suits को manufacture करने के जब्मेदारी देते हुए announce किया कि Indian astronauts इसी company के suits पहनेंगे ये company space suits के लावा Indian astronauts के लिए individual seats और custom made couch liners भी बना रही है अगली requirement है mission duration के दोरान astronauts के लिए suitable और required food को prepare करना, इसके जब्मेदारी Mysuru में situated defense food research laboratory को दी गई है और खुशी की बात यह है कि यहां के 40 scientists ने गगन यान mission के लिए ready to eat dishes already तयार कर ली है जिनके required quantity को orders मिलने पर deliver किया जाएगा इतना ही नहीं, mission की launching से पहले communications related issues को भी address करना ज़रूरी होगा, जिसके लिए foreign space agencies की help ली जा रही है गारन के लिए France की space agency CNES, India के flight physicians और Capcom mission control teams को training देगी इसी तरह mission की smooth monitoring के लिए Australia के साथ भी बात की गई है ताकि Australian territory Cocos Island पर ground station set up किया जा सके तुस्तो गरगणयान का वज़न होगा 8.2 ton और इसकी carrying capacity तीन astronauts की होगी theoretically scientists ने इस mission को space तक पहुचाने के process को 4 steps में divide किया था पहला step यानि सबसे पहले चरण में launch vehicle को design और develop करना इस mission के लिए इस रोन ने अपने proven और reliable launch vehicle LVM3 का chain किया है ये वही launch vehicle है जिसका अस्तमाल चंद्रयान 3 को launch करने के लिए किया गया था तेकिन चूकि इस launch vehicle को manned mission के हिसाब से modify किया गया है इसलिए अब इसका नाम HLVM3 यानि human rated LVM3 रखा गया है वैसे तो ये launch vehicle तीन stages का ही है इसमें पहली stage solid fuel based दूसरी stage liquid fuel based और तीसरी cryogenic stage होगी solid stage में fuel के तौर पे HTPB यानि hydroxyl terminated polybutadine का इस्तमाल liquid stage में UDMH यानि unsymmetrical dimethyl hydrazine का use और cryogenic stage में liquid oxygen और liquid hydrogen का इस्तमाल किया जाएगा इन दो stages के लाबा इसमें एक orbital module और crew escape system को भी जोड़ा गया है गगन यान के space में पहुँचने के बाद launch vehicle से orbital module अलग हो जाएगा इस orbital module को state of the art avionic system से less किया गया है और इस avionic system को human safety के मद्दे नज़र रख कर develop किया गया है orbital module में दो parts attached है पहला है crew module और दूसरा है service module crew module को बिलकुल earth के किसी habitable environment की तरह बनाया गया है इसमें double wall का construction किया गया है इसमें pressurized metallic inner structure और thermal protection system के साथ unpressurized external structure शामिल है सिर्फ इतना ही नहीं crew module में crew interfaces human centric products live support system avionics और deceleration system भी मद्द है साथी यही crew module astronauts को safely वापस earth surface पर लाने का काम भी करेगा service module का काम होगा orbit में रहने के दौरान crew model को necessary support देना यह एक unpressurized structure होगा जिसमें thermal system propulsion system, power system avionic system और deployment mechanisms होगे सबसे last में आता है crew escape system अकर launch pad पर यह ascent phase के दौरान किसी भी प्रकार के emergency हो जाती है तो ऐसे में crew की safety को ensure करने के लिए यह escape system डिजाइन किया गया है यह emergency के case में crew को एक safe distance पर पहुँचा देगा और इस purpose के लिए इस system में quick acting और high burn rate वाले solid motors का इस्तमाल किया गया है astronauts की safety को धान में रखते हुए इस रो ने manned mission बेजने से पहले unmanned mission भी plan कर रखा है यह technology demonstration, safety और reliability verification के लिए एक prototype की तरह होगा जो crewed flight से पहले system की performance को study करेगा unmanned mission में व्योमा मित्र नाम का एक robot को space भीचा जाएगा और वापस अर्थ पर लाया जाएगा इस unmanned mission के successful होने के बाद manned mission को आगे proceed करने के लिए हरी जंडी दिखाए जाएगी manned mission में सबसे पहले LVM3 launch vehicle को श्रीहरी कोटा के सतीज जवन space center से launch किया जाएगा यह rocket गगन यान को space में लिकर जाएगा और अलगबग 16 minute की उड़ान के बाद rocket orbital module को और इस दोरान astronauts अपने mission को अंजाम देंगे astronauts space में करीब 7 दिन तक रहेंगे और इस दोरान सभी planned experiments को पूरा करेंगे और mission objectives को फुल्फिल करेंगे mission पूरा होने के बाद orbital module के दोनों हिससे यानि service module और crew module एक दूसरे से अलग हो जाएगे इसके बाद astronauts को carry करते हुए ये crew module Earth के atmosphere के friction को जहिलते हुए ये re-enter कर जाएगा जिसके बाद इसे Bay of Bengal में land कराया जाएगा landing के समय अर्थ की gravity की वज़े से crew module काफी तेजी से Earth की तरफ बढ़ रहा होगा और शीज को धार में रखते हुए crew module की speed को कम करने के लिए इसमें दो parachutes को attach किया गया है ये parachutes crew module की speed को 260 meters per second से घटा कर 11 meter per second तक ले जाएगा जिसके बाद crew module पानी की उपर land कर जाएगा इस दुरान crew module से astronauts के recovery के लिए पहले से ही वहाँ पर एक team तेनाथ होगी जो astronauts को Indian mainland पर ले के आएंगे इस पूरे mission के दुरान crew module के अंदर astronauts को तरह तरह के challenges फेस करने होंगे गगन यान को पूरे mission के दुरान अर्थ जैसा atmosphere create करने के लिए oxygen के adequate supply, comfortable temperature और humidity को maintain करना होगा एक gravity field से दूसरी gravity field में transition के दुरान astronauts की body पर भी negative impact पड़ता है इसकी वेरे से उनका hand eye और head eye coordination effect होता है astronauts को Earth के comparison में space mission के दुरान लगबग 10 गुना जादा radiation जहिलने पड़ती है जो cancer के risk को पढ़ा सकता है और central nervous system में problems create कर सकता है इसलिए पूरे system को भी full proof बनाया जाना जरूरी है क्योंकि अगर pressure system में कोई छोटी से भी गड़बड़ी हुई तो module implode या explode हो सकता है तो सो गगणयान mission के पास बहुत बड़ा potential है कि जहां वो इंडिया के लिए एक historic achievement को mark कर सकता है तेकिन ये mission लगतार delay होता जा रहा है जिसके कई कारण रहे है गगणयान mission में delay होने का सबसे पहला और major reason है टेक्नोलोजिकल challenges necessary life support system, spacecraft design और crew module को develop करने के साथ साथ space में उनकी compatibility को परखना जरूरी है वरना एक छोटी सी गलती की कारण astronauts अपनी जान कवा बैठेंगे जिसके उधारन हम पहले भी देख चुके हैं जिसे 27 जन्वरी 1967 को हुए Apollo 1 disaster में हुआ था Apollo 1 mission के लिए pre-launch test के दुरान cabin में आग लग गए जिसके वज़े से तीन astronauts की जान चली गई थी जास में पता लगा कि एक electrical fault की वज़े से cabin में मुझूद oxygen atmosphere ने आग पकड़ ली थी 28 जन्वरी 1986 को भी एक ऐसा ही space disaster तब हुआ जब lift off के सिर्फ 73 सेकंड बाद challenger space shuttle जलकर राख हो गया था इस explosion की वज़े से सभी साथ astronauts की मौत हो गई थी इस tragedy की reason को जब धूनने की कोशिश की गई तो पता चला कि एक solid rocket booster की और ring seal फेल हो गई थी जो इस हाथसे का कारण बनी इसी तरह एक फरवरी 2003 को कुलंबिया space shuttle ने earth atmosphere में re-enter करते हुए आग पकंड ली थी जब कारण खो जा गया तो पता लगा कि launch के दुरान external fuel tank से निकला हुआ foam insulation का एक piece vehicle की left wing पर लग गया था जिससे space shuttle का thermal protection system damage हो गया था re-entry के दुरान इसी damage का फाइदा उठा कर superheat gases penetrate कर गए और space shuttle के साथ-साथ उसमें मौझूद 7 crew members भी चल गए दोस्तों crash के example से बताने के लिए काफी है कि manned space missions कितने complex होते हैं जिनने ensure करने के लिए एक इक कदम फूब फूब कर रखना जरूरी है जो delay का major reason है इनी technological difficulties के कारण 2020 में आया global COVID-19 pandemic भी delay का एक major कारण बना lockdown, travel restriction और safety protocols में work schedule के साथ-साथ supply chain और collaborations को भी disturb किया इसके लावा budget constraints, दूसरे mission की priority और rigorous testing जैसे reasons भी समय समय पर इस program को delay करते रहे हैं गगनया mission भारत की space exploration journey में एक रिमार्कबल milestone बन सकता है अंतरक्ष में humans को भीजने का जो aim इस रोंने बनाया है वदेश के determination, technological prowess और scientific advancement की तरह commitment को दर्शाता है अगर ये mission successfully execute कर लिया गया तो ना सरफ ऐसे space travel में भारत की capabilities को demonstrate किया जा सकेगा अब जैसे जैसे mission आगे progress करेगा वैसे वैसे पूरी दुनिया की नजर भारत की तरफ बढ़ेगी फिलाल इस mission की progress को दिखते हुए एक बात तैहे कि इससे launch होने में considerable amount of time लगने वाला है क्योंकि इस रो full proof plan के साथ ही इस mission की तैयरी कर रहा है जो इस mission की success probability को और जादा बढ़ा देगा जिस तरह से एजरो ने moon के south pole पर land करके भारत को गवानवित किया है इससे भी बहतर एहसास गगन्यान हमें देने वाला है इस उम्मीद के साथ आज की discussion को हम यही समाप्त करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी इस वीरो की importance UPSC prelims और wins में देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसको आपको comment section में आलसर करना है and the question is discuss about the potential benefits which India will get after achieving significant milestones in the field of space exploration and with this question my friends that's it for the video I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों को साथ शेयर करना मत भूँए by subscribing to our channel you'll gain access to a wealth of engaging videos that aim to educate and inspire